पाठ आठ राजा का हिस्सा प्रकार कहानी सोथी पेला तमारे आ पाठ वाजवानों रहेशे तेर बाद सब्दार्थ लखवाना रहेशे हवे अभ्यासनी चर्चा करिये प्रश्न एक निन्न लिखी समवात किसने किसको कहा और क्यों कौने कौने कीदू अने सामाटे तो पहलू बले आदमी तुम यह क्या आत्याचार कर रहे हो बला कही स्त्री को भी हल में जोता जाता है तो आवा क्या कौन बोले छे राजा बोज किसने सामाटे क्यों तो उसके हल में एक ही बल था सोरी एकी बेल था और दुसरे बेल की जगह उसकी पत्नी हल खीच रही थी इसलिए बीजु यो कहना है मेरे साथ चलते चलते कहो मेरा काम क्यों रोक रहे हो आवा क्यों राजा बोज किसान छे राजा बोज ने कहे छे पर क्यों तो वहा हल चलाना रोक कर राजा से बात करना नहीं चाहता था तीजु भले आदमी इस प्रकार तो तुम्हारी पत्नी ठक जाएगी ठकावट की वज़ा से कोई क्लूसरा कार्य भी नहीं कर सकेगी फरिया बाक्या राजा बोज किसान थे सामाटे तो उन्हें किसान की पत्नी पर दया आ गई थी कौन सी पत्नी जो हल में एक बेल के साथ जुती हुई थी चोथू ये मोटी तुम्हारे खेत में उगे है इन पर तुम्हारा हक है राजाबोज किसान धिक्यम किसान के खेत में पैदा हुई मोतियों का स्विकार करना उन्हें उचीत नहीं समझा इसलिए लास्ट नहीं माराज आप इने दाज कोस में जमा कर ले और गरीबों की बलाई के लिए काम मिले पर ये किसान राजाबोच से, क्यों? क्योंकि मोती राजाबाच के परिश्रम से ही उनके खेट में उगे थे, इसलिए मोतीयों पर किसान का हग भी नहीं सा, वैसा किसान समझता था, इसलिए, बरबर? तो आप्रवने क्याने चा माटे अने ए लखवानूरे शे, क्यों पन? प्रश्ण बे, पडिये और चर्चा कीजी, लड़के विध्यालाई में पड़ते हैं, विध्यालाई, शायूक ताक्षर, तो ध्या बनियो, तो ध्या, द्या ने या ध्या, बरबर? द्वार, द्वार, द्वा, द्वार, द्वा, शुद्ध, तो ध, द्वार, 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 शुद्ध, तो ध, द्वार, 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 शुद्ध, तो ध, द्वार, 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 द्वार या बद्धुज लखवानों रहेशे बरोबर सायूंत्ताक्षर छे पन लखवाना छे प्रश्ण नंबर 3 प्रश्ण के उत्तर दीजिए किसान खेती के लिए गिनकिन साधनों का उप्योग करते हैं चर्चा कीजिए चर्चा करवानी छे तो तमने जे साधनों नाम मैं आवड़ता हूं इंदी मैं लखवाना रहेशे किसान खेती करने के कौन-कौन सी फसले पैदा होती है तो खेती करने के बाद कौन-कौन सी फसले होती है जवार, गेहू, चावल, सबजी, फल, आधी फसले पैदा होती है जे गाम चेनिया जो वाजो जे पन नो वधारे उत्पादन थत्तु होई जे नाम लखन केले, नहीं पे खजुरी, तो कुछ भी, अगर किसान हमें किस प्रकार उप्योगी है, खुब इंपोर्टन्ट क्वेशन, और अबने, केवरी ते आपने उप्योग चे, तो किसान की मु सबजियां आधी चीजे वजार में विगने के लिए आती है, जो किसान के द्वारा ही होती है, क्या आप किसान बनना चाहोगे, यदि हाथ तो क्यों और नहीं तो क्यों, तमारे जाते तमारा वीचार लखवाना रहे शे, क्या आप किसान, सरी, छठा क्वेशन, आप बैल ग तमारे लखवानों चे पैलो, बीजो, तीजो, चोथो, अने सात्मू, पशु हमारे मित्र, विशय पर चर्चा कीजिये, आपड़े विशय पर लखवानू, बरबर, तो पशुनू महत्व, प्राणियों नू महत्व, समझ पड़ी गई, कोई पणे प्राणे नी नाई, महत्व, विशय लखवानू, चे पैलो, बीजो, तीजो, चोथो, अने सात्मू, प्रश्ण तमारे लखवाना दैशे, तो आरीते अब्यास तमारे पूर्ण करवानू, चे हवे स्वाध्या, प्रश्णों के उत्तर दीजिये, राजा बोज ने ब्रह्मन करते हुए, क्या द मगर उसके हल में एक ही बेल है, और दूसरे बेल किसान पर कौन है, उसकी पत्मी, जो हल खीच रही है, बीजो, राजा बोज ने किसान के पास जाकर क्या कहा, तो उन्हें कहा कि भला आदमी, तुम यह क्या त्याचार कर रहे हो अपने पत्मी पर, भला कही किस्तरी को हल में जोता जाता है, किसान की पत्नी खेती के काम में क्यों मदद कर रही थी, तो किसान के पास दो बेल नहीं था, एक ही बेल था, और दूसरा बेल खरीदने के लिए उनके पास दन नहीं था, और खेती जो में अगर जुताई नहीं करेंगे, तो खाना कैसे पाएंगे, तो इसल यह अन नहीं मिल सकता इसलिए इसी मजबूरी के कारण पत्नी उनकी पत्नी बैल की तरह हर खीच रही कर खेती कर रही थी चौथा राजा बोज के दो बैल मिलने पर किसान की फसल में क्या फर्क हुआ एक तो दो बैल से हल चलाना आसान हो गया बहुत अच्छी फसल हुई और साथ में उन्हें जहां पर राजा बोज ने हल चलाया था तो मोती उगने से वो बहुत प्रशन था और बाकी के जो किस हीसे थे उसमें अच्छी फसल की ये हूँगए थे इस प्रकर राजा बोज ने जो दो बेल दिये उससे किसान की फसल बहुत उंदा हुई किसान सर्मिदा क्यों हो गया? माचवा क्रेशन तो किसान को पता नहीं था कि अपने दो बेल लेक देकर जिसने उनकी जहायता की थी वो कोई नहीं था स्वयम राजा बोज थे इसलिए जब उन्होंने उसका अपना परीचे दिया राजा बोज ने अपना परीचे दिया तो वो सर्मिदा हो गया किसान के क्या कहने पर राजा बोज ने मोती स्विकार किया? तो किसान ने राजा बोज से क्या कहा? कि मेरे खेत में उगे जो मोती है वो आपकी ही परिश्रम का फ़ल है आपकी ही मेनत का फ़ल है इसलिए आप इतका स्विकार कर ले अगर आप स्वयम नहीं स्विकार करेंगे तो इन्हें राजकोश में जमा कर दे और भला गरीबों की भलाई में उसका उपयोग करे इसलिए य किसान के पास एक ही बेल था, दूसरे बेल की जगा उसने अपने पत्नी को जोट कर हल चला रहा था, राजाबो चाते थी कि किसान थोड़ी देर के लिए हल चलाना बन करके उसे बात सुने, लेकिन किसान क्या कहता है कि उनकी बात सुनता नहीं है वो अपना काम नहीं रोकता यदि वे कुछ कहना चाहते हैं तो अपने उनके साथ चल ऐसा अगर भी वो करता है इस प्रकार काम के प्रति किसान की जो लगन है उसको देखकर राजा भोज बहुत प्रसन्न हुए राजा भोज के बारे में पांच वाक्य आप सब को जानते हैं तो ये जो उसके अच्छी अच्छे स्वभाव के बारे में जो हमने बात की उसके बारे में हमने राजा भोज के बारे में जो भी कहा जैसे कि वो एक पित्वान और गुणी जन को सन्मान देने वाले भी राजा थे वजावत्सल थे फिर वो प्रजा की कठेन्यायों को दूर करने के लिए स्वयम राज्य में गुमते रहते थे और उनके दुखों को दूर करने का प्रहत्न करते दी इस प्रकार आवदू तमारे लखवानू रहेशे सही जोड मिलाईय आख खुलना सही बात का ग्ण्यान होना आख लगना एकदम से सोजाना आख स्चुराना सही बात से टल जाना आख दिखाना प्रोध करना आखों का तारा होना बहुत प्रिय होना आखों में चमकाना लास्ट प्रशन होना आपड़े बदाने प्रयोग करवानी जरूर छे नहीं पन्टु मुहावरा बद्दा है लखवाना रहेशे प्रश्ण पाच नीम्नलिखित सब्द विश्येशन है उन सब्दों का वाक्य में प्रयोग कीची एक प्रजा वदसेले बड़ा होना वीठा महिन नतिया बद्दा सब्दों के वाचे विश्येशन चे तमने खबर पड़े तमारे आ सब्दों नो उप्योग करी पापड़ा प वाक्या मां वाक्या बनावानु छे बद्दा ने बना तावर्षे विश्येशन सब्सुर्ण चे जमें समझी चूकया छो तैना अधरे तमारे वाक्या बनावानु रह से बरोड नीची दिए गया चित्रा का वाणन कीजी और लिखिये चित्रा आपेलू छे चित्रा तोर् बखी शक्षो निम्न लिखित परिछेत का अपनी बात्रु भाषा मेंनू आद कीजे खुब बद नानो परिछेत चे तो हुँ दाइरेक अज भाषा अंतर बोलू छू के बोज राजाए रथ रोक्यो अने खेडूतनी पासे जईने कहीं बला मानस्तु आकेवो अत्याचार करी रहो छे अरे क्यां स्त्रीनू सुहर मां जोत्राती हशे एले के अने हर नो साथे लगावाती हशे बरबर तो आप्रमाने तमारे मात्रु भाषा मां अनानो परिग्राब छे तो हिंदी पन लग जो अने साथे कुजराती पन लग जो बक्से में जो सब्दकाड है उनको सब्दकोस के क्रम में लिखिए सब्दकोस ना क्रम मा तमारे लखवानो रह शे तो सुथी पहला किसान क पच्छी खेत प्रजा प्रशन फसल बैल राजा अने स्त्री बरबने तो आप्रमाणे तमारे पहला सब्दो लखी कार जो अने पच्छी एने सब्दकोस ना क्रम मा गोठ हो जो तो आप्रमाणे तमारे स्वाध्यानू कारिया पन करवानो छे फरी जणावी दव स्वाध्याई मा तमारे कैया प्रशन लखवान ना चे एकथी साथ प्रश्णों राज्याः बोजवी से वाक्य सही जोड मिलाईए वाक्यामा प्रयोग करवानों नथी त्यार बाद आना वाक्या बनावना चे वीशेशन ना यहते प्रश्णा 5 करवानों चे अने 6 ड्रोग करवानी जरूर नथी डाइरेकत तमने जे देखा एवा पात्थी साथ वाक्ये लखवाना रहेशे अने प्रश्ण नमबर साथ अने एन अने बह तो आटलू कारिय तमारे नॉट्बुक मा लखवानू रहेशे अवे आपडे रिवीजन माटे मड़ी सु बरबर बद्दानेच पात्थने समझ पड़ी गया शी यहूं मानूचू